मेहंगाई राहत कैम्प जून तक हमारा चलने वाला है यानि कि इसके अंदर आप दस बड़ी योजनाओं का लाब प्राप्त कर सकते हो किस परकार से आप इसके अंदर आविधन कर सकते हो और कौन-कौन सी योजनाओं का लाब आपको प्राप्त होने वाला है वो जानकारी आज हम आपको इस वीडिय राजस्तान सरकार के अंदर चलाई जाती थी लेकिन उन योजनाओं का लाब वो लोग उठाती थे जिनको आवसकता नहीं होती थी और जिनको आवसकता होती थी वास्तव में जिनको योजनाओं का लाब मिलना चाहिए था वो लोग योजनाओं के लाब नहीं उठा पाते थे इसलिए सरकार ने महंगाई राहत कैम हर गाओं हर धानी हर कस्बे के अंदर बिलकुल लगाया है जिसके लिए बिलकुल आम जन अपनी योजनाओं का लाब लेने के लिए उस कैम के अंदर जाकर अपना रेजिस्टेशन करा सकता है और उन योजनाओं का दस बड़ी और इसके अंदर क्या-क्या आम जन को लाब मिलने वाला है वो जानकारी हम आपको बताते हैं तो सबसे पहली योजना है हमारी अननपुन्ना फूड पैकेट योजना यानि कि राजिस्तान सरकार के तरब से चलाई गई ये अन्नपून फूड पैकेट योजना चलाई जा रही है जिसके अंदर गरीब परिवार जनों को जिनको रासन की आऊ सकता है जिनको रासन मिलता है उनके लिए एक फूड पैकेट योजना हमारी बनाई गई है जिसके अं आए गया है जो कि आम जनों को हर महीने सरकार की तरफ से फीरी मिलने वाला है यानि कि इसके उपर सरकार हर महीने 3,000 करोड लगबख रुपया खर्च करने वाली है यानि कि अगर आप इसके अंदर अपना आविदन कराते हो तो ये food packet आपको हर महीने मुफ्त में आपको सरकार के तरब से दिया जाएगा दूसरी बड़ी योजना का अगर हम बात करें तो दूसरी बड़ी योजना हमारी है जिसके अंदर आप अपनी चिरन जीवी योजना को आप बिल्कुल रजिस्टर करा सकते हो यानि कि बिल्कुल निशुल्क आप अपना चिरन जीवी में अपना आविदन कर सकते हो जिससे आपको पूरे के पूरे 25 लाख रुपे तक का इलाज मुफ्त होने वाला है यानि कि पहले ही हमारी राशिती 10 लाख रुपे जिसको राजस्थान सरकार ने बढ़ा कर अब 25 लाख रुपे कर दिया अगर आप इस चिरन जीवी योजना के अंदर आगर आविदन करते हो तो आप बिल्कुल राजस्थान सरकार के तरब से 25 लाख रुपे तक का निशुल्क इलाज फिरी करवा सकते हो और तीसरी बड़ी योजना हमारी है मुख्यमंत्री दुर्गटना बीमा योजना यानि कि ये भी हमारी चिरन जीवी योजना से ही हमारी कनेक्टेड है इसमें पहले हमारी दुर्गटना बीमा की राजसी पांच लाख रुपे रखी गई थी लेकिन अगर आप इस कैम के अंदर अपना आवेधन करते हो तो इसके अंदर अगर किसी परकार से कोई दुर्गटना से मृत्य हो जाती है तो आपको पूरे के पूरे 10 लाख रुपे तक का बीमा राजसी आपको परिवार जनों को दी जाएगी जिसके अंदर आप निसुल्क आवेधन कर सकते हो निसुल्क अपना रजिस्टेशन कर सकते हो और ये तभी आपको प्राप्त होंगे जब आप इस कैम के अंदर अपना रजिस्टेशन कराओगे आप रजिस्टेशन के लिए आपको क्या DOCUMENT कि आउसकता पढ़ने वाली है काफी सारे DOCUMENT आपको लेकर नहीं जाना आपको केवल अपना जनाधार CARD और अपना RASAN CARD अपने वहाँ पर लेकर जाना है और अपने बिजली का बिल आपको वहाँ पर लेकर जाना है यानि कि main main अगर हम बात करें तो तीन document आपको लेकर जाने है अपना विजली का बिल अपना रासन कार्ड और अपना जनाधर कार्ड सारे सार डोकमेंट आपको ले जाने की कोई आओ सकता नहीं है और चोथी बड़ी योजना की अगर हम बात करें तो मुख्यमंत्री निशुल ग्रेलू बिजली योजना हमारी इसांप के अंदर बिल्कुल दी Same लिए या ने कि आपके घ्रेलू बिजली के रूप में आपको 100 यूरी ए राजस्तान सरकायर के तरफ से दीजा जीरो जीरो आपका बिल रहने वाला है और पांचमी बड़ी योजना के अगर हम बात करें तो मुख्यामंतरी निशुल्ख क्रशी बिजली योजना यानि कि हमारी किसान भाईों के लिए ये योजना बनाई गई है अगर आपकी कुवा कोटी है और आपका अगर कुवे का बि तो आपका बिजली बिल बिलकुल सुन्य रहने वाला है और चठी बड़ी योजना के अगर हम बात करें तो मुख्या मंतरी गैस सिलेंडर योजना जी हाँ दोस्तों अपने सही सुना मुख्या मंतरी गैस सिलेंडर योजना इस योजना के तहत आपको गैस सिलेंडर पूरे 500 रुपे के अंदर आपको मिलने वाला है लेकिन एक छोटी शी बात में आपको बताना चाहूँगा यहां पर कि अगर आपके पास उजवल connection है उजवला connection है तो ही आपको ये gas cylinder के अंदर रहात मिलेगी अन्य था आपको रहात नहीं मिलेगी क्योंकि पहले उजवला connection वाले लोगों को भी ग्यारा सो रुपे रीफिल के देने पड़ रहे थे गैस सेलेंडर अगर उनको बरवाना था तो उनके ग्यारा सो रुपे देने पड़ रहे थे लेकिन इस camp के अंदर अगर आप आवेदन करते हो अपना registration करते हो और अगर आप एक उजवला उग्भोकता हो उजवला गैस उग्भोकता हो तो आपको इसके अंदर registration करने के बाद में अपने गैस सेलेंडर को रिफिल के मात्र 500 रुपे ही देने पड़ेंगे तो ये भी राजस्तान सरकार की बहुत अच्छी चठी पहल है बहुत अच्छी योजना है इससे भी काफी लोगों को इससे राहत मिलने वाली है और सात्वी बड़ी योजना की अगर हम ब प्रदान की जाएगा जिसके महँटाना भी आपको प्राप्ठ होने वाला है लेकिन इसके लिए आपको इसके अंदर आवधन करना होगा और आवधन का और किसी परकार का कोई भी चार्ज आपका नहीं रहने वाला यह बिल्कुल 100% निसुलक रहने वाला है केवल आपको स्कैम के अंदर अपना रजिस्टेशन करना होगा तभी आप इन योजनाओं की सुविधाएं उठा सकते हो और अगर हम नोवी बड़ी योजना की बात करें तो हमारी है समाजिक सुरक्षा पैंसन योजनाओं जी हां तो अपने सही सुना अगर आप एक ओल्ड वेक्ति हैं और आपको समाजिक सुरक्षा पैंसन मिलती है तो यह पैंसन की हमारी रासी बढ़ा कर 1000 रुपे कर दे गई है पहले यह रासी हमारी 7500 रुपे थी अब के अंदर जाकर अपना आविधन करोगे अपना रजिस्टेशन करोगे तब यह आपको साड़े साथ सो की जगा आने वाले महीने के अंदर आपको एक हजार उपे बिलकुल पैंशन के रूप में साहेतारासी राजस्तान के सारकार के तरफ से प्राप्त होने वाली है और हमारी फैली थी गायों के अंदर लंपी वाइरस करकर जिसके अंदर काफी ज्यादा लोगों की बिलकुल पसुदन को नुकसान हुआ था काफी लोगों का रोजगार चला गया था क्योंकि काफी सारे लोग हमारे डिपेंड करते हैं डेरी के ऊपर यानि कि वो गाये पालन क काम करते हैं तो राजस्थान सरकार की तरफ से यह दस्वे बड़ी योजना हमारी काम देनू बीमा योजना है यानि कि इसके अंदर आप अपनी गायों का बीमा निशुल कर गा सकते हो जिससे आपको किसी परकार की आने वाली कोई भी दुरगटना होती है या फिर ऐसा कोई अगर आपने अपना तो जल्दी कराया आप आज ही जाएए अपना अडार्सकार अपना रासंकार और विजली के बिल लेकर और आप भी महंगा राहत कैम्प में जाकर अपना डाजिस्टेशन कराईए और दस बड़ी योजनाओं का लाब आप भी राजस्तान सरकार से सीधा प्राप्त करिए क्योंकि ये आम जनों की सुईधाओं के लिए ही हमारा ये कैम्प लगाए जा रहा है क्योंकि ताकि जो लोग वास्तों में इन उठा सको जियां दोस्तों यही कुछ ओड़ी इस इंफोर्मिशन दिस होता आप लोगों के साथ सेर कर लिजे वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेर और जादा से जादा से जादा से वीडियो को आप शेर करती है ताकि ये आम जनों तक पहुंचे और वो भी जादा से जादा बेनिफिट्स रास्तान सरकार की तरफ से ले सकें योजनाओं का लाब उठा सकें और मिलते हैं आप से कल एक नई वीडियो में आज के लिए बस इतना ही जहिन जैभार